आइए आज हम लोग बात करेंगे इस नए वीडियो में न्यूमेटिक ब्रेक सिस्टम का, यानी कि एयर ब्रेकिंग सिस्टम और न्यूमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम। इसको बोलते हैं एयर ब्रेक सिस्टम और pneumatic pneumatic brake system, pneumatic brake system, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या होता है, पिछले हमने वीडियो जो बनाया था उसमें हमारा था मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में हमने बताया था और जो है हमने देखा था हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम के बारे में। मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम में हमारा देख रहे थे कि से आ, सारे एप्लीकेशंस जो लगे हुए थे वो लिंक रोड और आर्म आर्मेचर की सहायता से काम कर रहा था, ठीक है। और हाइड्रोलिक सिस्टम में देखे थे कि फ्लूइड की सहायता से काम कर रहा था, ठीक है। फ्लूइड जनरली लिक्विड की सहायता से हम कह सकते हैं उसको, लिक्विड की सहायता से वो काम कर रहा था, ठीक है। फ्लूइड की सहायता से तो यहाँ पे भी काम करेगा, ठीक है। फ्लूइड के रूप में हम लोग यहाँ पे एयर का इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो उसमें हमने देखा था कि डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक का कॉम्बिनेशन हम लगा रहे थे, वही डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक यहाँ पे भी आपका लगा हुआ रह सकता है, ठीक है। चाहे तो आप ड्रम ब्रेक लगाइए, डिस्क ब्रेक लगाइए, सिर्फ जो है हम लोग फ्लूइड जो है वो दूसरा इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक ना। हाइड्रोलिक वाला ही समझिए कि ये भी हाइड्रोलिक का ही पार्ट है, ठीक है, हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम का ही पार्ट है, लेकिन इसमें पार्टिकुलर एयर का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसको एयर ब्रेक सिस्टम या न्यूमेटिक ब्रेक सिस्टम भी हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या किया जाता है कि पहले एयर को कंप्रेस किया जाता है बाय कंप्रेसर चैम्बर। हम लोग एक कंप्रेसर लगा कर कर करके एयर जो है, जो आपका एटमॉस्फेरिक एयर है, उसको हम लोग कंप्रेस करते हैं, ठीक है। ये कंप्रेस एयर को क्या करते हैं कि इसे यहाँ से लाते हैं, इस तरह से घुमा करके लाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि कुछ अगर ऑयल वगैरह अगर आ गया तो उसको हम लोग सेपरेट करने के लिए ऑयल सेपरेटर इस्तेमाल कर लेते हैं ताकि निकल जाए, ठीक है। और यहाँ पे प्योर कंप्रेस्ड एयर जैसे जा कर करके एयर रिसीवर, इसको हम लोग एयर चैम्बर भी बोल सकते हैं, जहाँ पे कंप्रेस्ड एयर को स्टोर किया जा सकता है, ठीक ना। स्टोर टैंक है एक तरह से। इसमें हमने क्या किया कि प्रेशर गेज को फिट कर दिया है और एक रिलीज वाल्व लगाया है। रिलीज वाल्व इसलिए लगाया कि अगर इसमें एक्स्ट्रा प्रेशर अगर डेवलप हो जाता है, मान लेते हैं कि प्रेशर इसका जो है इसके कैपेसिटी से ज़्यादा अगर डेवलप हो जाता है तो रिलीज वाल्व की सहायता से वो क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा प्रेशर रिलीज हो जाएगा, ठीक ना। यानी कि एक निश्चित अमाउंट में इसमें प्रेशर जो है से फिल आउट रहेगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, उससे ज़्यादा होने के बाद वो रिलीज वाल्व के सहारे आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोग स्टोर जो बना रहे हैं, ये एक कंप्रेस्ड एयर का जो स्टोर बना रहे हैं, यहाँ से क्या होता है कि हम लोग लाइनिंग दिए, पाइप लाइनिंग दिए हुए हैं यहाँ पे ब्रेक वाल्व को, ठीक है। ब्रेक वाल्व को हम क्या किए हैं, लाइनिंग दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो कंप्रेस्ड एयर है वो ब्रेक वाल्व को आएगा। ब्रेक वाल्व जो है एज अ इस तरह का वाल्व होगा कि जब आप पेडल को प्रेस करेंगे तब ये ओपन होगा। ओपन होने के बाद जो है ये आपका रास्ता बना देगा किसका, कंप्रेस्ड एयर को इस लाइनिंग में जाने के लिए, ठीक है। तो अब देखिए इसका फंक्शन तभी काम करेगा जब ब्रेक पैडल को हम लोग प्रेस करते हैं, तब जो है ये ओपन होता है और जो है आपका कंप्रेस्ड एयर को सब में फ्लो करवाएगा, ठीक है। अब देखिए कि अगर मान लेते हैं कि इसे ब्रेक पैडल आपने नहीं दबाया है तो उस स्थिति में ये क्लोज रहेगा और जो कंप्रेस्ड एयर है उसको यहीं पे रोक करके रखेगा, आने नहीं देगा, ठीक है। तब तक हमारा जो ऐसे कहेंगे कि वो ब्रेकिंग जो है डिसइंगेज है, ठीक है। तो अब जैसे ही आप ब्रेक पेडल को प्रेस करते हैं तो यहाँ से कंप्रेस्ड एयर जो है आपको लाइनिंग में आना शुरू हो जाता है, यानी कि कंप्रेस्ड एयर जो है पाइपलाइन में आना शुरू हो जाता है। और कुछ जो है कंप्रेस्ड एयर इधर जाएगा, कुछ आपका इधर आएगा, ठीक है, दोनों तरफ। तो यहाँ से जो आपका गया है इसको हम लोग बोलते हैं टम्बलिंग टी। ये जो हमने अरेंजमेंट किया है, होस पाइप लगाया है, ठीक है। ये होस पाइप जो है से आपका ब्रेक चैम्बर को जाता है। ये सारा जो आपको अरेंजमेंट है ये बैक ब्रेक चैम्बर है, ठीक ना। ये ब्रेक चैम्बर में क्या होता है कि यहाँ पे जैसे ही आपको ये कंप्रेस्ड एयर जाता है उसी समय आपका क्या होता है कि स्लैक एडजस्टर जो है उन वो क्या करेगा, स्लैक करेगा, ठीक है। स्लैक कर कर करके कैम को ऑपरेट करता है, जिसकी वजह से आपका ड्रम ब्रेक काम करेगा। अगर डिस्क ब्रेक है तो उसको में जो फॉर्क लगे हुए होते हैं उस फॉर्क को ऑपरेट कर कर करके उसको कंप्रेस करता है, ठीक है। तो जनरली हम लोग ड्रम ब्रेक का ही इस्तेमाल ब्रेक शू के साथ इसका इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए ये होज के सहारे जो आपका यहाँ पे एयर गया है किसमें, ब्रेक चैम्बर में। ब्रेक चैम्बर में जाने के बाद जो है आपका ऑपरेट होता है ब्रेक, ठीक है। तो बात यह है कि से यहाँ पे तो अब जैसे ही आप यहाँ पे ब्रेक पेडल दबाइएगा दोनों ही तरफ आपका क्या है कि कंप्रेस्ड एयर फील हो चुका है और वो काफ़ी अमाउंट में आते ही रहेगा, आते ही रहेगा। उसको रोकने के लिए इसको कहने का मतलब ये है कि अगर एक्स्ट्रा प्रेशर अगर आ जाता है, मान लेते हैं जैसे ही आप इसको कंप्रेस करें, इसको थोड़ी पता है कि इसे कितना हमको एयर भेजना हो, तो जितना हो सकेगा वो एक्सपेंड करेगा, क्योंकि वो कंप्रेस्ड एयर है तो वो फैलना चाहेगा, तो जितना वो हो सकेगा वो जा कर कर के होस पाइप के थ्रू जो है जा कर के सब में फैल जाएगा, ठीक है। तो फैल जाएगा तो क्या होगा कि इसे अगर एक्स्ट्रा अमाउंट में चला जाता है तो ये तो आपका ब्रेक चैम्बर में जा कर के उसको ही डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देगा, उसमें एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट कर देगा। तो उस एक्स्ट्रा प्रेशर को कम करने के लिए हम लोग यहाँ पे इमरजेंसी रिलीज वाल्व लगाते हैं। दोनों जगह पे टम्बलिंग टी जो है ना, वहाँ पे हम लोग इमरजेंसी रिलीज वाल्व लगाते हैं कि अगर एक्स्ट्रा प्रेशर आ गया, अगर एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो यहाँ से क्या हो जाए, रिलीज हो जाए, ठीक है। और फिर जो है से आपका जितना चाहिए होता है इसको, जितना आपको इस ब्रेकिंग के लिए इसको प्रेशर चाहिए होता है, वही एयर प्रेशर जो है यहाँ आपको चारों ब्रेकिंग चैम्बर में जाएगा, ठीक है। और जब आपका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाएगा तो धीरे धीरे जो है से आपका रिलीज वाल्व से, ये जो आपका इमरजेंसी रिलीज वाल्व है उससे आपका धीरे धीरे एयर प्रेशर जो है रिलीज होते रहेगा, ठीक है। तो ये हमारा है air compressing system, air braking system या न्यूमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम का पार्ट था, जो कि हमारा अब कंप्लीट जो है ब्रेकिंग सिस्टम तीनों हमने पढ़ा। पहले हमने पढ़ा मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम, दूसरा हमने पढ़ा हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम और तीसरा हमने पढ़ा एयर ब्रेकिंग सिस्टम, जिसको हम लोग न्यूमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम भी कहते हैं। इसको हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम भी बोल सकते हैं। एयर जो है वो एक तरह का फ्लूइड ही होता है, ठीक है, एक तरह का फ्लूइड ही है एयर भी, तो इसको भी हम लोग हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम बोल सकते हैं। लेकिन हाइड्रोलिक में ज़्यादातर हम लोग इनकाउंटर होते आए हैं कि लिक्विड से, ठीक ना, इसीलिए उसमें हम लोग लिक्विड वाले पार्ट को डिस्कस करते हैं, ठीक है, जिसमें हमारा मास्टर सिलेंडर रहता है। तो इसमें अगर डिफरेंस की अगर बात किया जाए तो इसमें बहुत सारे डिफरेंस आपको दिख रहा है। जैसे हाइड्रोलिक में आपका जैसे आ, मास्टर सिलेंडर रहता था, यहाँ पे मास्टर सिलेंडर है नहीं, एयर कंप्रेसर है और एयर रिसीवर है, ठीक है। और साथ ही साथ वहाँ पे आपका रिलीज वाल्व की ज़रूरत पड़ती नहीं थी, क्योंकि वहाँ पे आपका फ्लूइड जो इस्तेमाल हो रहा था वो लिक्विड था, ऑयल था आपका, ठीक है, तो रिलीज वाल्व की ज़रूरत भी नहीं पड़ती थी, ठीक है। तो ये इस तरह से वहाँ पे हम लोग पिस्टन का इस्तेमाल करते थे, यहाँ पे हमारा पिस्टन का इस्तेमाल भी नहीं हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जैसे ब्रेक वाल्व का इस्तेमाल हो रहा है, जो ब्रेक पेडल के जैसे ही प्रेस करते हैं वैसे ही आपका ओपन होता है ब्रेक वाल्व और जैसे ब्रेकिंग एक्शन आपको ऑपरेट हो जाती है, ठीक है। तो ये कहानी है हमारा एयर ब्रेकिंग सिस्टम का। अब हम लोग इसके बाद जो देखेंगे वो हमारा डिफरेंसेस होंगे, अलग-अलग चीज़ों पे डिफरेंस देख लेंगे और हमारा जो है ब्रेकिंग सिस्टम का जो टॉपिक है वो ख़त्म हो जाएगा और ये इसके साथ ही आपका यूनिट थ्री भी आपका ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग बात करेंगे सस्पेंशन सिस्टम पे बात करेंगे और उसके बाद इलेक्ट्रिकल सिस्टम आपका सिलेबस वाइज जो है से यूनिट ख़त्म हो जाएगा, पाँचों यूनिट ख़त्म हो जाएगा। बट उसके बाद भी हम लोग कुछ टॉपिक और जो है से हम लोग करेंगे डीजल मैकेनिक का, ठीक है। तो difference between drum and disc brake क्या होता है, तो डिस्क ब्रेक में हमने लिखा है कि फ्रिक्शन पैड्स आर फ्लैट और फ्रिक्शन लाइनिंग आर कर्व्ड. हम लोग जब देख रहे थे तो डिस्क ब्रेक जो है कुछ इस तरह से था कि ये हमारा एक प्लेट लगा हुआ रहता है, डिस्क लगा हुआ रहता है और इसमें हम एक पैड्स लगा देते हैं, ठीक है, पैड्स लगा देते हैं और यही यहीं पे आपका जैसे ये फ्लैट टाइप आपका एक सीधा टाइप सा आपका जो है से बना हुआ रहता है इस तरह से पैड, जो क्या करता है कि उसको फ्रिक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, ये फ्लैट टाइप से होता है। लेकिन इसमें अगर देखें तो ये हमारा कुछ इस तरह से रहता है, यानी कि इसमें अगर हम देखें तो ये है और इस तरह से बना हुआ रहता है फ्रिक्शन ड्रम पे, इस तरह से बना हुआ रहता है। तो ये कर्व्ड लाइनिंग हमारा हो गया, ठीक है। फ्रिक्शन लाइनिंग जो है कर्व्ड कुछ इस तरह से बना हुआ रहेगा, ये वाला सरफेस फ्रिक्शन लाइनिंग का कहलाएगा, ठीक है, कर्व्ड बना हुआ रहेगा। तो ये एक तो एरिया ज़्यादा इसका है, ठीक है, इसमें एरिया भी कम रहेगा, फ्रिक्शन एरिया जो है कम रहेगा आपको डिस्क में, और ड्रम वाला में एरिया ज़्यादा दिख रहा है, पूरा आपको ड्रम के साथ का एरिया रहेगा, ठीक है। तो ये फ्रिक्शन पैड्स जो है वो आपका फ्लैट रहता है, इसमें आपका फ्रिक्शन लाइनिंग जो है वो आपका कर्व शेप में रहता है। अगर हम फ्रिक्शन सरफेस करें तो वो डायरेक्टली एक्सपोज रहता है किसके साथ, एयर कूलिंग के साथ। इसमें आपका जो है से हमने बताया था कि से ये आपको व्हील के साथ अटैच रहता है और साथ ही साथ इस ये ओपन रहता है, एयर के साथ आपका ओपन रहता है और इसमें जो है से बीच बीच में इस तरह से छिद्र देखने को मिलता है, जिससे हमारा जैसे क्या हीट डिसिपेशन में आ, मदद मिलती है, ठीक है। लेकिन ये जो है क्लोज स्ट्रक्चर है, एक ड्रम पे, ड्रम के अंदर का स्ट्रक्चर है, तो ये जो है से आपको अंदर का स्ट्रक्चर बनने के कारण से इसमें जो है अंदर हो जाता है, ठीक ना। फ्रिक्शन जो लाइनिंग होता है वो अंदर में होता है, तो फ्रिक्शन अकर इंटरनली यानी कि अंदर में फ्रिक्शन होता है, and heat dissipated by conduction and convection. तो इसमें हीट का जो डिसिपेशन होगा वो कंडक्शन और कन्वेक्शन दोनों के कारण से होगा। इसमें तो सिर्फ आपका कन्वेक्शन हो जाएगा, इसमें आपका कंडक्शन और कन्वेक्शन दोनों हो जाएगा। कन्वेक्शन इस अर्थ में इसमें इसलिए क्योंकि ये एयर के साथ आपका डायरेक्टली जो है हीट को कन्वेक्ट कर देगा, ठीक है। और इसमें जो होगा आपका एयर में भी होगा और साथ ही साथ जो है ड्रम में भी हीट को डिस्ट्रीब्यूट करते रहेगा, ठीक है, उसके कारण से भी हीट आपका डिसिपेट होते चला जाएगा। फिर है आपका मोर इफिशियंट होता है, ये जो डिस्क ब्रेक है आपका मोर इफिशियंट होता है, हाईली इफिशियंट होता है इसके कंपैरिजन में, यानी कि ड्रम ब्रेक के कंपैरिजन में, ठीक है। आज आजकल ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं आपको डिस्क ब्रेक का।
ज़्यादा इफ़िशियंट होने के कारण से इससे नुकसान भी होते हैं। इतना इफ़िशियंट होता है कि जैसे ही आप ब्रेक लगाते हैं वैसे ही वहीं पे गाड़ी रुक जाता है। कभी-कभी ये आगे वाले चक्के में होने के कारण से आपको नुकसान हो जाता है क्योंकि फ्लिप आउट हो जाते हैं आप, ठीक है। अब देखिए लाइट वेट होता है, इसका जो वेट है, चूँकि ये बहुत ही छोटा डिज़ाइन है तो वेट जो है से बहुत ही कम होगा। ट्वेंटी अप्रॉक्सीमेटली जो है ट्वेंटी परसेंट इसके कंपैरिजन में जो है से ट्वेंटी परसेंट कम वेट होता है इसका, ठीक है। और ये जो है हेवियर वेट का होता है क्योंकि ड्रम उसमें एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं तो हम लोग ड्रम का जो वजन है वो हमारा ऐड हो जाता है, तो ड्रम के कारण से वो हेवियर वेट का हो जाता है। इसमें हमने बात किया था कि फ्रिक्शन एरिया जो इसमें छोट कम होगा और इसमें फ्रिक्शन एरिया ज़्यादा होगा, तो friction area of pad is less, if friction area is more, इसमें फ्रिक्शन एरिया हमारा ज़्यादा होता है। अब आइए देख लेते हैं difference between hydraulic brake and pneumatic brake system में क्या होता है डिफरेंस। तो हाइड्रोलिक ब्रेक में हमने लिखा है कि large effort is required to driver to operate the brake pedal, यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम में जिसमें हम लोग फ्लूइड का लिक्विड का इस्तेमाल कर रहे होंगे उसमें हम लोगों को ज़्यादा पावर लगाने की ज़रूरत होती है, यानी कि ड्राइवर को ज़्यादा इफर्ट लगाने की ज़रूरत होती है ब्रेक पैडल पे इसके कंपैरिजन में, एयर कंप्रेस्ड एयर वाला के कंपैरिजन में, ठीक ना। इसमें हम लोगों को कम पावर लगाने, कम ताकत लगाने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। दूसरी अगर हम बात करें तो brake fluid is not useful for other purpose. जो इसमें ब्रेक फ्लूइड का इस्तेमाल करते हैं, जो ब्रेक ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, उसको किसी और काम में हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, उसको सिर्फ जो है से इसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। मास्टर सिलेंडर में आपका भर कर करके ब्रेकिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या है कि कंप्रेस्ड एयर का जो है उसको हम लोग टायर में भरने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ में स्टीयरिंग एक्चुएटिंग के लिए भी हम लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं हाइड्रोलिक के लिए, ठीक है। तो ये हमारा एक फ़ायदा हो जाता है। फिर हमारा कि no need of compressed air filter, इसमें एक फ़ायदेमंद बात ये हुई कि इसमें हम लोग को कंप्रेसर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एयर फिल्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बट उसके स्थान पे हमको मास्टर सिलेंडर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसमें लिख सकते हैं कि in this need a master cylinder is essential, ठीक है। अच्छा, बट इसमें अगर देखें तो need of compressor air filter is essential, क्योंकि इसमें हम लोग एयर को कंप्रेस एयर को इस्तेमाल कर रहे हैं तो कंप्रेसर का ज़रूरत पड़ेगा। हम लोग एटमॉस्फेरिक एयर को कंप्रेस कर करके ही इस्तेमाल करेंगे तो कंप्रेसर की ज़रूरत पड़ेगी कंप्रेस करने के लिए, साथ ही साथ उसको छानने के लिए एयर जो है सो उसमें बहुत सारे डस्ट पार्टिकल आ जाते हैं, कभी-कभी मॉइस्चर आ जाता है, उस सबको हम लोग को छांटने के लिए इस्तेमाल हटाने के लिए, फ़िल्टर करने के लिए एयर फ़िल्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। फिर हमारा लेस पावरफुल होता है आपका हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम जो है, ये ये न्यूमेटिक ब्रेक सिस्टम के कंपैरिजन में ये कम पावरफुल होता है, ये ज़्यादा पावरफुल होता है, ठीक है। इसको जैसे ही आप अप्लाई करते हैं वैसे ही जहाँ के तहाँ रुक जाएगा। इसमें है कि से ये थोड़ा सा आपको टॉलरेट करेगा, ठीक है। तो ये हमारा था डिफरेंस जो हमने देखा, डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक का डिफरेंस देख लिया, हाइड्रोलिक ब्रेक और न्यूमेटिक ब्रेक का डिफरेंस देख लिया। ये इंपॉर्टेंट है आपके सेमेस्टर एग्जाम के कारण से भी, तो इसको आप रख सकते हैं दिमाग में, ठीक है। Thank you.